हाँ, तो कल क्या बात हो रही थी? कल हमने बात दो तीन की थी। हमने कहा था कोई भी सेल है, सेल पूरे सर्किट में सेल सहित चार्ज को मूव कराने में वर्क करती है, तो वर्क पर यूनिट चार्ज, मतलब यूनिट चार्ज को मूव कराने में जो वर्क करना पड़ता है उसको हमने क्या कहा था? ईएमएफ, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। Hindi में देख करके बोलता रहे हो, वैद्युत वाहक बल। वैसे बल है नहीं है, ठीक है, लेकिन शुरुआत से बल इसको देखा गया तो हम वही नाम दिए हुए हैं। इसका यूनिट क्या बताया गया था? जूल पर कूलाम, या दूसरा यूनिट क्या था इसका? वोल्ट। इसके बाद हमने कहा था सेल के किसी एक ब्रांच में, <clears throat> किसी एक पार्ट में अगर आपको चार्ज मूव कराना है, चार्ज तो पूरी सेल पूरे परिपथ में घूमेगा ना, पूरे सर्किट में, तो उस ब्रांच में अगर आपने वर्क किया तो वर्क अपान चार्ज को हमने क्या कहा था? टर्मिनल पोटेंशियल। और सेल के अंदर एक रेजिस्टेंस हमने बताया था जिसको हम कहते हैं इंटरनल रेजिस्टेंस। किस वजह से होता है? सेल के अंदर जो आयंस होते हैं वे आपस में कोलाइड होते हैं, तो कोलिजन की वजह से, बंद कर दीजिए, कोलिजन की वजह से करंट के फ्लो होने में दिक्कत होती है। उस रेजिस्टेंस को हमने क्या कहा था? <coughs> इंटरनल रेजिस्टेंस। और अगर करंट I flow हो रही है और इंटरनल आर है तो ये स्मॉल we हम लिखते थे, पोटेंशियल ड्रॉप, ठीक है। तो इतनी बातें कल इसके पहले हो चुकी थी। और हमने टर्मिनल पोटेंशियल और ईएमएफ और इंटरनल रेजिस्टेंस में एक रिलेशन बताया था। क्या रिलेशन था? E is equal to V minus I R. यहाँ तक पहुँचे थे ना, उल्टा उल्टा, sorry, V plus I R, V plus I R कर दीजिए ना, तो V is equal to E minus I R, यहाँ तक हम पहुँच गए थे, हैं। कुछ बातें और कर लेते हैं, जरा एक बुक सामने रख दो आकर के देख लेते हैं उसमें कौन कौन सी बातें करनी है। जरा देखिए इस डायग्राम को समझिएगा। हमने बताया था ये सेल है, ये सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस है स्मॉल are, और ये सेल का ईएमएफ है, ठीक है। और ये सेल का पूरा परिवार है, इसलिए हमने पूरे परिवार को एक मकान में बंद कर दिया। तो ये सेल का, सेल का जो अंदर इलेक्ट्रोलाइट होता है उसका रेजिस्टेंस है, इसको क्या कहते हैं हम? आंतरिक प्रतिरोध, इंटरनल रेजिस्टेंस। और इसकी सहायता से हम एक एक्सटर्नल सर्किट में करंट भेज रहे हैं। ये कैपिटल आर में करंट कितनी जा रही है? आई। और करंट को मेजर करने के लिए हमको क्या चाहिए? एमीटर। और एमीटर सीरीज में लगाते हैं या पैरेलल में लगाते हैं?
भाई दिक्कत, जितनी, जितने इलेक्ट्रॉन एमीटर के अंदर से पास होंगे उतनी करंट फ्लो होगी। तो एमीटर सीरीज में लगेगा या पैरेलल में? सीरीज में लग, लगाते हैं, एमीटर को सीरीज में लगाते हैं। ये एमीटर है और एमीटर का जो रेजिस्टेंस होता है वो हम बहुत ही नेग्लिजिबल मानते हैं, क्योंकि पूरी की पूरी करंट किससे पास होनी है? एमीटर के अंदर से। और अगर इसका रेजिस्टेंस बहुत हाई होगा तो करंट का लॉस हो जाएगा हीट के फॉर्म में, ठीक है। और इसका वोल्ट मीटर नापने के लिए हम, वोल्टेज नापने के लिए हम एक वोल्ट मीटर लगाते हैं जो कि पैरेलल में लगता है। तो ये कहानी हमने बताई थी, ठीक है। अब जरा इसी को समझने की कोशिश करिए, एक नोट लगा दीजिए, बहुत सारे नोट बताएंगे। नंबर एक नोट, अगर ये, अच्छा यहाँ पर एक की लगी हुई है, ये की लगी हुई है, अगर हम कहें की ओपन है और की क्लोज है, तो इस इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिसिटी के लैंग्वेज में के ओपन और के क्लोज का मतलब क्या होता है? के ओपन मतलब यानी कि हमने की को हटा दिया है तो करंट फ्लो नहीं हो रही है। तो इसमें कहा गया if K is open, open मतलब क्या होता है कि जो सर्किट है वो कैसा है, सर्किट की जो अवस्था है वो कौन सी है, ऑफ अवस्था है। ऑफ में करंट कितनी है, जीरो। पहले समझने की कोशिश करिएगा, यानी I is equal to क्या होगा, जीरो। जरा इस इक्वेशन को देखिए, बाई इक्वेशन वन, तो V is equal to क्या हो जाएगा, ई। यानी अगर सर्किट ओपन है, के is open मतलब सर्किट ओपन है, तो उस समय यानी ऑफ कंडीशन में है, उसमें आपका जो वोल्ट मीटर है वही रीड करेगा जो कि उसका ईएमएफ है। मतलब क्या हुआ भाई, देखिए बाहर जो आपको वोल्टेज मिल रहा है वो ईएमएफ के बराबर क्यों नहीं मिल रहा है? अगर आपकी बैटरी 1.5 वोल्ट की है मान लिया, और आप करंट इसमें सर्किट में फ्लो करा रहे हैं और वोल्ट मीटर रीड कर रहा है वोल्टेज 1.3 वोल्ट, तो 1.5 वोल्ट क्यों नहीं मेजर कर रहा है? क्या रीजन है उसका? रीजन क्या है? कारण कोई होगा ना। हाँ बताएं, जो भी मन में आ रहा बताएं। बोले नहीं आता, यही मन में आ रहा बताने के लिए। अरे सिंपल सी बात है, करंट जब फ्लो हो रही होगी तो उस इलेक्ट्रोलाइट के अंदर क्या हो रहा होगा, कोलिजन ऑफ आयंस हो रहा होगा। कोलिजन ऑफ आयन बोले तो एनर्जी का लॉस हो रहा होगा, और एनर्जी पर यूनिट चार्ज ही तो पोटेंशियल होता है। तो अंदर जो एनर्जी का लॉस हो रहा है ना, अंदर पोटेंशियल ड्रॉप हो रहा है, तो इतना पोटेंशियल ड्रॉप हो चुका है ना, तो आपको 1.5 वोल्ट नहीं मिलेगा ना बाहर। अब जब करंट ही आप फ्लो नहीं करा रहे हैं, आप कह रहे हो कि के is open यानी करंट ऑफ कंडीशन में है, करंट फ्लो नहीं हो रही है, तो जब करंट ही नहीं फ्लो हो रही है तो सेल के अंदर क्या हो रहा है, अपनी अपनी जगह पे कुर्सी डाले बैठे हैं सब, नो कोलिजन। जब कोई कोलिजन नहीं हो रहा है तो एनर्जी का लॉस नहीं हो रहा है, तो सेल के अंदर कोई भी पोटेंशियल ड्रॉप नहीं हो रहा है। तो ये ऑफ की कंडीशन की होती है। लिखते जाइए, हम ज़रा कुछ और फार्मूले बताते जाएंगे, ठीक है। ये डायग्राम हम रब कर रहे हैं। <clears throat> सेकेंड नोट देखिए जरा, इक्वेशन वन को देखिए, इससे हम चाहें तो स्मॉल आर की वैल्यू निकाल सकते हैं। देखिए बहुत सारे फॉर्मेट इसके फार्मूले के हैं। बाई इक्वेशन वन इसमें से अगर हम कैलकुलेट करें तो I R is equal to E minus V होगा। तो आर को कैसे निकालेंगे, E minus V upon I. एक तो इस फार्मूले से हम इंटरनल रेजिस्टेंस निकाल सकते हैं, ठीक है। अच्छा, करंट को मेजर करने का तरीका क्या होता है? बाहर जो सर्किट है उसमें एक एमीटर लगा हुआ है, अभी डायग्राम बनाया हमने। बाहर जो सर्किट है उसमें एक एमीटर लगा हुआ है और एमीटर जो रीड कर रहा है वो करंट है। बाहर एक वोल्ट मीटर लगा हुआ है, वोल्ट मीटर, एक वोल्ट मीटर होता है, एक वोल्टामीटर होता है, कल हमने बताया था ना। वोल्ट मीटर वो इंस्ट्रूमेंट है जो वोल्टेज को नापता है, पोटेंशियल डिफरेंस को नापता है। किस तरीके से काम करता है ये बाद में बताया जाएगा, जब मैग्नेटिक फील्ड बताएंगे, मैग्नेटिज्म, इलेक्ट्रोमैग्नेट, तो वहाँ पर बताया जाएगा, अभी नहीं बता रहे। और बाहर वोल्ट मीटर नापता है और एमीटर करंट नापता है। तो एज अगर टर्मिनल वोल्टेज V है, करंट I है, तो V is equal to I R होगा एक्सटर्नल सर्किट में। अच्छा, करंट तो पूरे सर्किट में एक ही है कि कहीं बट रही थी, एक ही है ना, तो I is equal to क्या हो जाएगा, V upon capital R. तो इक्वेशन वन में हम चाहें तो I को क्या लिख सकते हैं, V upon capital R लिख सकते हैं ना। सो बाई इक्वेशन इसको टू मान लीजिए,
ये R resistance of wire
resistance of resistance, wire मतलब क्या होता है?
सर्किट में रेजिस्टेंस लगा नहीं है।
अभी हम ऐसे से कुछ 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 किए नहीं थे क्या रास्ते में,
तो सर बैटरी वाला ही है।
नीचे नहीं लगाया था क्या, नहीं लगाया था क्या? हो सकता है वहाँ पहुँचते पहुँचते सीधा हो गया हो, जैसे यहाँ टेढ़ा टेढ़ा लगाया और वहाँ जाकर के सीधा हो गया, थोड़ा टेढ़ापन कम दिखाई पड़ रहा होगा, लगाया जरूर होगा। तो बाई इक्वेशन टू आर की वैल्यू क्या आएगी, E minus V upon I को क्या लिखेंगे, V upon R. इसको थोड़ा कैलकुलेट करिए, एक कैपिटल आर कहाँ जाएगा, ऊपर चला जाएगा। तो ये आपका फार्मूला एक और बनेगा आर, इसको हम चाहें तो E upon V minus V upon V लिख सकते हैं, इसको अलग अलग डिनोमिनेटर में कर सकते हैं ना। तो एक फार्मूला और आएगा R is equal to R E upon V minus one. तो ये भी एक फार्मूला हो सकता है, ये अलग अलग फॉर्मेट है, कोई भी फार्मूला आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। नोट करिए। <clears throat> नंबर कौन सा नंबर टू था ये, नंबर थ्री देखिए, उस डायग्राम को दिमाग लगाइए, उस डायग्राम में टोटल रेजिस्टेंस कितना था, R plus capital R, यानी टोटल रेजिस्टेंस जो था सर्किट का, total resistance of circuit, of circuit capital R plus small R था। क्वेश्चन में कभी-कभी आपको मूर्ख बना सकते हैं, जिसकी ज़रूरत नहीं है वैसे <laughs> क्या ज़रूरत बनाने की, लेकिन कभी-कभी बना देते हैं। वो एमीटर का भी रेजिस्टेंस दे देते हैं। तो भाई सर्किट में आपका सेल लगा हुआ है, उसका रेजिस्टेंस है, उसके सीरीज में एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है, और एमीटर जो रास्ते में लगा उसका भी रेजिस्टेंस है, तो वो भी सीरीज में आ जाएगा ना, तो उसके रेजिस्टेंस को भी हम कंसीडर करेंगे, ठीक है, अगर ऐसा दिया है तो। अच्छा, टोटल ईएमएफ कितना है? टोटल ईएमएफ, ईएमएफ बोले तो energy per unit charge, energy तो है एक तरीके से। तो जब हम इंटरनल रेजिस्टेंस के बारे में बात भी कर रहे हैं, बाहर वाले के बारे में बात कर रहे हैं, यानी हम पूरे सर्किट के बारे में बात कर रहे हैं, तो करंट का फॉर्मूला क्या हो जाएगा अगर हम जरूरत पड़े तो E upon R plus capital R, ये फॉर्मूला भी अप्लाई कर सकते हैं। आपके न्यूमेरिकल के समय जो भी आपको याद हो लगा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। जो अननोन हो वो निकाल लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। इसको नोट करिए। बात हो रही है Kirchhoff's law, ये Kirchhoff's law नहीं है। आपने किरचॉफ का नाम कहीं और सुना है? कहीं सुने हो किरचॉफ ना? कहाँ सुने हो? हीट में सुने हो। हीट में एक, अ, ब्लैक बॉडी रेडिएशन में भी किरचॉफ साहब थे। किसी को नियम मालूम है? नहीं, बताने नहीं जा रहा हूँ ना, पूछूँगा, चिंता मत करो, हाँ बोल दो, कोई दिक्कत नहीं, कौन पूछेगा। नहीं मालूम है? पढ़ा था, प्रूफ भी किया था, हाँ पढ़ा तो होगा, पढ़ा हुआ सब होता है, सब पढ़ा हुआ, सब देखा हुआ होता है, केवल ये नहीं समझ में आता कि ये कौन है, देखा तो है हमने, उस समय समझ में नहीं आता ना। <clears throat> खैर, किरचॉफ साहब ने कहा कि बड़े चालाक बनते हो, ये एक रेजिस्टेंस है, इसमें करंट I flow हो रही है और पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है तो आप कैसे निकालते हैं? वी बराबर I R. बोले अच्छा बेटा रुको, अब तुमको बता रहे हैं कहानी। एक ये सर्किट है, ये इस सेल लगी है, ये बाहर का एक रेजिस्टेंस है, अंदर का भी हो सकता है, ठीक है। एक यहाँ भी सेल लगी है, ठीक, यहाँ भी रेजिस्टेंस है, इधर से भी कहीं से करंट एंट्री मार रही है, इधर से एंट्री मार रही है, इधर से भी एंट्री मार रही है, इधर से भी एंट्री मार रही है, इधर भी जा रही है, ठीक है, इधर बाहर निकल गई, इधर से एंट्री मार रही है, इधर भी एक सेल लगी हुई है, ठीक है, इसमें भी एक सेल लगी हुई है, तुम्हारी ऐसी तैसी बोले लगा बनाओ पोटेंशियल डिफरेंस तुम्हारी ऐसी तैसी। इसको कॉम्प्लेक्स सर्किट कहते हैं। क्या कहते हैं? Complex circuit. जब बहुत सारा ये ब्रांचेज हो जाएँगी तो V बराबर I R जो है वो हैं? वी माने हम, आई माने मैं, आर माने हैं, हम और मैं हैं, हाँ, हैं, हैं करो, नहीं निकाल पाओगे। ये कॉम्प्लेक्स सर्किट है। तो किरचॉफ साहब ने अपना एक इन कॉम्प्लेक्स सर्किट को सॉल्व करने का एक नियम दिया, ठीक है। दो नियम दिए, पहले पहले नियम को समझ लीजिए, फिर दूसरे नियम को समझते हैं, ठीक है। लिखिए किरचॉफ के लॉज को देखिए, Kirchhoff has given two laws, Kirchhoff has given two laws. Number one, Kirchhoff's first law, Kirchhoff's first law. First law होता क्या है समझिएगा, अभी लिखिएगा नहीं। उन्होंने कहा कि देखिए भाई, एक पॉइंट है, वहाँ पर बहुत सारी करंट्स आकर के मिल रही हैं, ठीक है। ये करंट यहाँ आके मिल गई, यहाँ आके मिल गई, यहाँ आके मिल गई, तो यहाँ कोई तालाब है आकर के, कोई यहाँ पार्टी चल रही है, कुर्सी में जो पड़ी है बैठ जाओगे भाई। चार्ज मतलब करंट मिल रही, मतलब चार्ज मिल रहा है, तो चार्ज की कोई स्टोरिंग वहाँ पर कंटेनर तो है नहीं, तो जो मिलेगा वो यहाँ से आगे भी बढ़ेगा, एक रास्ते से बढ़े चाहे दो रास्ते से बढ़े। तो एक जंक्शन पे बहुत सारी करंट आकर के मिल रही है, इसलिए इसको junctionRule भी कहते हैं। क्या कहते हैं? जंक्शन। तो ब्रैकेट लीजिएगा, फर्स्ट लॉ आप लिखिए इसको, या इसको junctionRule भी कहते हैं, junctionRule भी कहते हैं। चूंकि यहाँ करंट आके मिल रही है, करंट के बारे में कुछ कहा गया है, इसलिए इसको करंट रूल भी कहते हैं, करंट रूल भी कहते हैं। पहले इस वर्ड को जंक्शन को पकड़िएगा। आपने देखा होगा अपने यहाँ जो स्टेशन का नाम है उसके आगे जंक्शन लगा हुआ है। जंक्शन का मतलब क्या होता है?
जहाँ से एक रूट दूसरी जगह के लिए निकलता है।
यानी कम से कम तीन रूट्स वहाँ पर आने चाहिए, तीन रूट्स। तो जंक्शन वो होगा जहाँ पर कम से कम टी बने, टी बने, वो उसको हम जंक्शन कहेंगे, ठीक है। तो जहाँ पर टी बनना चाहिए, ठीक है, टी वो वाला नहीं छोटे बच्चों वाला, छोटे बच्चे टी करते हैं ना, वो वाला टी नहीं है। यानी करंट यहाँ से मिले यहाँ पर और यहाँ से जाए, कम से कम तीन ब्रांचेज वहाँ होने चाहिए, उसको हम जंक्शन कहते हैं। किरचॉफ साहब ने कहा देखिए, किसी जंक्शन पर मिलने वाली जितनी भी करंट्स होती हैं उनका एल्जेब्रिक सम जीरो होता है। जब एल्जेब्रिक वर्ड यूज आवे या वेक्टर सम आवे तो समझ लीजिए आपसे डायरेक्शन की बात कर रहा है, मतलब अगर आने वाली करंट पॉजिटिव है तो जाने वाली करंट नेगेटिव है। तो पहला नियम लिखिए, the sum of all the currents, the algebraic sum of, sum लिखिए, द एल्जेब्रिक सम, ब्रैकेट लिखो vector sum, the algebraic sum और vector sum of all the currents meeting at a junction, meeting at the junction is zero, meeting at a junction is zero.
is zero, मतलब sigma I is equal to is equal to zero. देखिए सिग्मा का मतलब सम होता है, आप जानते हैं, ठीक है। एक बढ़िया सी बात बता दें, जैसे one plus two plus three up to N, इसको आप सिग्मा एन लिख सकते हैं ना, सिग्मा एन लिखते हैं ना, और एन की वैल्यू वन से लेकर के एन तक लाई करती है। अगर ये one into two into three into four up to N होता तो इसको सिग्मा लिख सकते हैं, इसको भी सिग्मा लिखा जाता है। सिग्मा ऑफ मल्टीप्लिकेशन भी होता है जो कि ऐसे बनाया जाता है, बिल्कुल पैरेलल। कभी आप उसमें एम एस वर्ड में जो टूल्स होते हैं ना, उसमें सर्च करेंगे तो आपको सिग्मा ऑफ मल्टीप्लिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। तो ऐसे लिखा जाता है। खैर उससे आपको Kirchhoff's law से कोई मतलब नहीं है। इसका मतलब समझिए, उन्होंने कहा किसी जंक्शन पर मिलने वाली सभी करंट्स का एल्जेब्रिक सम जीरो होता है। मतलब मान लीजिए एक I one current अंदर आ रही है, आई टू अंदर आ रही है, I three अंदर आ रही है, आई फोर बाहर जा रही है, आई फाइव बाहर जा रही है। तो अगर अंदर आने वाली को आप पॉजिटिव मानते हैं तो बाहर जाने वाली नेगेटिव हो जाएगा। तो यानी कि यहाँ पर जो रूल क्या लगेगा, I one positive plus I two plus I three minus I four minus I five is equal to zero. या लिख सकते हैं I one plus I two plus I three is equal to I four plus, यानी जंक्शन के पास आने वाली टोटल करंट का जो सम होता है इज इक्वल टू जंक्शन से दूर जाने वाली करंट का सम आपस में सेम होते हैं, ठीक है। तो ये पहला नियम होता है junctionRule. एक्चुअली में करंट कंजर्व रहती है। करंट क्या रहती है? कंजर्व मतलब आप Hindi में लिख लिया ना, किसी संधि पर मिलने वाली संपूर्ण, आ, धारा का बीजगणितीय योग शून्य होता है, ठीक है। कंजर्व का मतलब क्या होता है? करंट का मतलब चार्ज होता है, यानी जितना चार्ज आकर के यहाँ मिलेगा, यहाँ कोई जगह नहीं है कि आप आके रुक जाइए, आते जाओ और जाते जाओ, रुक नहीं सकते आप। तो इसको हम कंजर्वेशन ऑफ चार्ज भी कहा जाता है। तो आप इसमें नोट या इसको पैराग्राफ चेंज करके लिखिएगा कि इट इज या it, it is based on the law of conservation of charge. This law is based on the law of conservation of charge. This law is based on the law of conservation of charge. ये चार्ज के कंजर्वेशन को बताता है, ठीक है। इसके बाद किरचॉफ सेकेंड लॉ लिखिए। किरचॉफ सेकेंड लॉ, ये फर्स्ट लॉ है, इसको सेकेंड लॉ जरा टेक्निकल है, ध्यान से समझिएगा। Kirchhoff second law, ये किरचॉफ्स लिखा हुआ है, सेकेंड लॉ हमने अलग से दिया। इसको LoopRule भी कहते हैं या वोल्टेज रूल भी कहते हैं। वोल्टेज कम नाम आता है, इसको LoopRule भी कहा जाता है, LoopRule या वोल्टेज रूल कह सकते हैं। हर बुक में नहीं लिखा होता, कहीं कहीं लिखा है वोल्टेज रूल। पहले इसको समझने की कोशिश करिए, अगर ये समझ में आ गया तो न्यूमेरिकल समझ में आ गया, ठीक है। वो कौन आता है, लाइफ जिंगा डाला, कहा होता है एडवर्टीजमेंट,
ये कर आईडी आइडिया इसको इसको लगा डाला तो लाइट
लियो, हाँ इसको समझ डाला तो लाइफ जिंगा डाला, ये समझ, इसको समझ डाला है नहीं, जो भी है, अब आप कहीं भी फिट कर दो, क्या दिक्कत है। अब जरा समझने की कोशिश करिएगा। किरचॉफ साहब ने कहा, किरचॉफ साहब को समझने के पहले कुछ टर्मिनोलॉजी समझ लीजिए। वो टर्मिनोलॉजी किरचॉफ से संबंधित नहीं है, यहाँ यूज हो रही है इसलिए संबंधित है। यहाँ पर एक वर्ड आएगा, हमने एक में पॉइंट टू पॉइंट इसलिए नोट किया इससे कहीं भूल न जाए। अब ये भूल जाइए। सबसे पहले एक यहाँ पर वर्ड आएगा जंक्शन। क्या आएगा? जंक्शन। जंक्शन हम बता चुके हैं, जहाँ पर तीन करंट्स कम से कम आकर के मिले, मिले मतलब मिले या वहाँ से जाएं, जो भी है, तो उसको हम जंक्शन कहते हैं, ठीक है। एक वर्ड यहाँ पर आएगा ब्रांच, दूसरा नाम क्या आएगा? ब्रांच। एक जंक्शन से दूसरे जंक्शन को हम ब्रांच कहते हैं, यानी one junction to other junction, one junction to other junction, other junction को हम क्या कहते हैं? ब्रांच। और ख़ास बात यह होती है कि किसी भी ब्रांच में चाहे जितनी वोल्टेज करंट वो सेल लगी हो, करंट उसमें सेम रहती है, यानी every branch has the same current, पूरी ब्रांच में करंट सेम रहेगी, किसी भी एक ब्रांच में करंट हमेशा सेम रहती है, ठीक है। और तीसरा यहाँ पर आता है लूप। लूप का मतलब होता है कि जहाँ से आए उसको लूप कहते हैं। ये कौन सी अंग्रेजी है? लूप माने बार बार, हैं हैं किसी को कोई ना I love you loop loop <laughs> कहीं ऐसा लूप लूप लव बार बार के लिए यूज़ किया है आपने कहीं? अंग्रेजी वाले तो जानते हो, बाबा पूछना लूप माने बार बार कहाँ होता है भैया लूप है? मैं लूप लूप खाना बनाती हूँ, मैं बार बार खाना बनाती हूँ, हैं? अरे नहीं भाई, रिपीटेडली करने को लूप कहते हैं भाई। हो सकता है अंग्रेजी हो, हमको अंग्रेजी नहीं आती आता क्यों? किसी
कंप्यूटर में ये
लूप माने होता है बार बार, अबे लूपिंग द स्टेटमेंट। अच्छा, और लूपिंग इसलिए कहा होगा क्योंकि लूप में चलोगे तो बार बार वहीं पर घूम फिर के आ जाओगे, होता होगा, हम नहीं जानते। यहाँ लूप का मतलब होता है किसी भी पॉइंट से आप चलिए और लौट के बिना ब्रेक हुए अगर उसी पॉइंट पे लौट के आ जाते हैं, वो एक लूप कहलाता है।
यानी अगर इस कमरे में किनारे से चलिए और बिना ब्रेक कहीं पे हुए दोबारा वहीं लौट आइए, कहीं ब्रेक ना हो सर्किट, तो उसको हम लूप कहते हैं। होता होगा कंप्यूटर में होता होगा, हम मतलब जनरल जो बोलचाल में लूप जो है वर्ड नहीं आता है, हैं? वैसे जब कोई बार बार हमको बोले, अभी regular otherwise loop loop I will teach you, <laughs> नहीं नहीं होता, हम ये नहीं कह रहे यू आर रॉन्ग, लेकिन मतलब जनरली बोलचाल की भाषा में लूप यूज नहीं होता है। देखो किरचॉफ साहब ने कहा क्या, उसको समझने के पहले कुछ और समझ लीजिए। ये तो तीन चीज़ें ये समझना है। अब जरा समझिएगा, <clears throat> यहाँ पर एक वर्ड आएगा पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है। पोटेंशियल डिफरेंस निकालने के लिए मैं किरचॉफ का स्टेटमेंट लिखवाने के बाद भी उसको समझा सकता था, लेकिन समझाने के पहले मैं अच्छा सबसे पहले Kirchhoff's रूल लिखिए फिर इसको समझाते हैं। किरचॉफ का सेकेंड लॉ लिखिए, the algebraic sum of the change in potential, the algebraic sum of the change in potential around any close loop, the algebraic sum of the change in potential around any closed loop, allow, around any closed loop, क्या लिखा, closed loop in the loop is zero, closed loop is zero, closed loop is zero. पहले इसका मतलब समझिएगा, उन्होंने क्या कहा कि किसी भी लूप में the algebraic sum of the potential difference zero होता है। ये अलग-अलग बुक में स्टेटमेंट चेंज लिखा हुआ है। दूसरा क्या स्टेटमेंट बनेगा वो भी थोड़ी देर बाद। आपने क्या Hindi में क्या लिखा हुआ है, किसी बंद परिपथ में विभवांतर का सम जीरो होता है, क्या लिखा हुआ है, पूरी बात पढ़िए।
विद्युत परिपथ के किसी लूप के अनुदिश विभिन्न अवयवों के सिरों के विभवांतर का
हाँ ठीक है, एक दूसरी तरीके से डेफिनेशन होती है, वो दूसरे तरीके के हम बाद में बताएँगे जब प्रूफ हो जाएगा। पहले समझिएगा, यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस निकालना होगा और पोटेंशियल डिफरेंस निकालना ही सबसे बड़ी कला है। पहले वो कलाकारी समझ लीजिए। देखिए पोटेंशियल डिफरेंस इस बात पे डिपेंड करता है कि आपने रास्ता कौन सा अडॉप्ट किया है, आप जा किधर किधर रहे हैं। जैसे मान लिया हम किसी भी लूप में इधर से इधर की तरफ जा रहे हैं, ये मेरी डायरेक्शन ऑफ कैलकुलेशन है। क्या है ये? डायरेक्शन ऑफ कैलकुलेशन। इसको अलग कहीं नोट कर लीजिएगा, आपको इसमें डायरेक्शन ऑफ कैलकुलेशन ये आपके समझने के लिए है। ये अगर समझ गए तो न्यूमेरिकल में दिक्कत नहीं होती, ठीक है। ये आपकी डायरेक्शन ऑफ कैलकुलेशन है, यानी हम हर केस में आपको इसी डायरेक्शन में कैलकुलेशन करना है। अब देखो पोटेंशियल डिफरेंस निकालने के लिए तीन चीज़ें यहाँ हो सकती हैं। पहली चीज़ ये है कि मान लिया रास्ते में एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है, है ना, और इसमें करंट फ्लो हो रही है ऐसे इस डायरेक्शन में, आई करंट फ्लो हो रही है, ठीक है। और आपको इनके एंड्स के बीच में, दो एंड हैं ए और बी, इनके बीच में आपको पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है जो कि क्या होता है, I R होता है, यही होता ना। अब क्वेश्चन ये उठता है कि हम प्लस में लिखें या माइनस में लिखें, बस ये लफड़ा है। मतलब आपको पोटेंशियल डिफरेंस मालूम है I R होता है। अगर किसी भी रेजिस्टेंस में करंट आई फ्लो होती है तो पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, I R. अब देखना यह है प्लस लिखें या, अब उसके लिए थोड़ा सा दिमाग लगा लीजिएगा, करंट किधर से किधर फ्लो होती है, नहीं पॉजिटिव तो नहीं, पोटेंशियल की बात करिए, हाई से लो, लो से हाई, पक्का। करंट किधर से किधर फ्लो होती है, हमने कहा था बहने वाली चीज़, मैं करंट की बात कर रहा हूँ, इलेक्ट्रॉन की बात नहीं कर रहा हूँ। बहने वाली चीज़ हमेशा हाई से लो चलती है, यानी कि अगर करंट इधर से इधर चल रही है, ध्यान समझ लीजिएगा, तो इसका मतलब यहाँ का पोटेंशियल ज़्यादा रहा होगा और यहाँ का कम रहा होगा, नहीं रहा होगा। यानी अगर मैं मान लूँ कि 10 वोल्ट रहा होगा तो ये 6 वोल्ट रहा होगा, तो इसका डिफरेंस कितना आया होगा, 4। कैसे निकाला आपने? हम्म, और हम कर कहें छः माइनस दस, तो अब यहीं पे लफड़ा है। कुछ बुक्स कहती हैं दस माइनस छः वाजपेयी जी की तरह, और कुछ कहती है छः माइनस दस वाजपेयी जी की तरह। तो कौन सी बात सही मानी जाएगी? दोनों बातें सही हैं, लेकिन सही जब डिफरेंस आप निकालते हैं तो किधर से किधर माइनस करते हैं, तो फाइनल यहाँ पर क्या है, यानी कि फाइनल ये है और इनिशियल ये है, तो पोटेंशियल डिफरेंस नेगेटिव आएगा पॉजिटिव आएगा, तो आप यहाँ नेगेटिव लिखेंगे, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है, बुक में पॉजिटिव लिखा है, अब टीचर को पॉजिटिव को डिफेंड करना है तो कहेंगे नहीं you are wrong, I am right, but I am right, क्योंकि डिफरेंस हमेशा कैसे निकलता है, ज़्यादा माइनस कम नहीं, फाइनल माइनस इनिशियल निकलता है। क्यों सिंह साहब, सही कह रहा हूँ? तो इसलिए आप माइनस लिखिएगा। कुछ बुक्स प्लस भी लिखती हैं, वो गलत नहीं है, लेकिन उनका कैलकुलेशन का अपना अंदाज है। आप हाँ, एक अंदाज लगाइए, लेकिन आपको अगर फाइनल माइनस इनिशियल लिखना है तो वही लिखिए, अगर इनिशियल माइनस करना है तो दूसरा लिखिए, या आप एक चीज़ डिसाइड कर लो आपको क्या करना है, ठीक है। दूसरी बात ये हो सकता है कि आपकी कैलकुलेशन की ये डायरेक्शन है, इसलिए आपके हिसाब से ये इनिशियल है वो फाइनल है। ये डिपेंड करता है आपके कैलकुलेशन की डायरेक्शन, क्योंकि आप इधर से इधर जा रहे हैं, ठीक है। दूसरा ये है कि ये रेजिस्टेंस है, ये आर रेजिस्टेंस है, करंट आई फ्लो हो रही है, लेकिन डायरेक्शन करंट की अपोजिट है। आप उसी डायरेक्शन में जा रहे हैं, आप इधर से इधर जा रहे हैं, तो यानी अगर करंट इधर से इधर गई है तो पोटेंशियल डिफरेंस का फॉर्मूला क्या होगा, I R.
नहीं होगा। लेकिन इधर से इधर करंट आई है तो हाई पोटेंशियल किधर रहा होगा? बी रहा होगा। यानी अगर मैं मान लेता हूं कि दस वोल्ट है, मैं मान रहा हूं ये छः वोल्ट है, तो आपके लिए इनिशियल पॉइंट कौन सा है? ए है, आपके लिए बी है। कुछ हो बोल दो, बोलना है भाई, आप तो इधर से इधर जा रहे हैं ना, तो आपके लिए इनिशियल ए, फाइनल ये है, तो आपका डिफरेंस प्लस आएगा माइनस आएगा, तो आप प्लस लिखेंगे। आप हमेशा दिमाग ला लो कि फाइनल माइनस इनिशियल करना है, बस काम खत्म। डिफरेंस निकालने का मा-, का मैथमेटिकल फॉर्मूला यही होता है, ठीक। अच्छा, तीसरी चीज़ सर्किट में क्या हो सकती है कि एक सेल हो सकती है ऐसे, ठीक है। जब सेल ऐसे होगी, करंट ऐसे फ्लो होगी, करंट से कोई मतलब नहीं है, और सेल का पोटेंशियल डिफरेंस कितना होता है? ई। और आप जा किधर रहे हैं? <clears throat> इधर से इधर, तो इसका पोटेंशियल डिफरेंस क्या लिखा जाएगा? ई लिखा जाएगा। अब प्लस माइनस दिमाग लगाइए, देखो ध्यान से, ये प्लेट पॉजिटिव है तो अगर मैं इसकी वैल्यू प्लस फोर लिख देता हूँ, ये निगेटिव है, ये माइनस फोर लिख देता हूँ, तो आपके कैलकुलेशन के हिसाब से, आपके एजम्पशन के अनुसार से, आपके क-, कैलकुलेशन के डायरेक्शन के हिसाब से पहले कौन सी प्लेट आएगी? प्लस फोर आएगी, बाद में कौन सी आएगी? निगेटिव फोर। आपकी फाइनल कौन सी पोजीशन है? इसमें से माइनस करो, निगेटिव आएगा पॉजिटिव आएगा? निगेटिव। तो यहाँ क्या लिखा जाएगा? माइनस ही लिखा जाएगा। समझ में आई बात? बताएं कोई लॉजिक। अरे यार बाद में कौन सा पॉइंट आपको मिला है? बाद मतलब इधर से जा रहे हो भाई, बाद में प्लस फोर मिलेगा। कहाँ से हो भैया, कहाँ पे सो रहे हो? और बा-, बाद वाले पहले बार माइनस करो, कंफ्यूज मत होइए। देखिए हम फाइनल माइनस इनिशियल कर रहे हैं, ठीक। तीसरा केस, अगला केस ये हो सकता है कि रास्ते में बैटरी मिले और ऐसे मिले बैटरी, करंट किधर फ्लो है हमसे कोई मतलब नहीं, क्योंकि बैटरी के ईएमएफ से करंट से कोई मतलब नहीं। करंट का मतलब होता है पोटेंशियल डिफरेंस निकालते हो तो रेजिस्टेंस से, उसका ईएमएफ मालूम है। अब देखो आपकी कैलकुलेशन ये है, अगर इसको प्लस, इस वाली प्लेट को माइनस फोर मान लें, इसको प्लस फोर मान लें, प्लस फाइव मान लें, कुछ भी मान लें, प्लस मान लें कुछ भी, तो अगर डिफरेंस निकालोगे तो इसमें से इसको माइनस करो, प्लस या माइनस, प्लस आएगा माइनस आएगा, प्लस आएगा। तो अगर इसका ईएमएफ ई है तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, प्लस का ई। तो चारों केस समझ में आ गए। याद करने का तरीका, करंट के साथ जाओगे तो माइनस हो जाओगे, आओ जाओ करंट के साथ, करंट का अपोजिट जाओगे तो प्लस, प्लस प्लेट की तरफ जाओगे तो प्लस, माइनस प्लेट की तरफ जाओगे तो माइनस। याद रहेगा। थोड़ा सा दिमाग भी लगाइए क्योंकि न्यूमेरिकल में दिक्कत करता है। अब आपने अगर पहले से मन बना रखा है कि हम फाइनल इसमें से इसको माइनस करेंगे तो मैथमेटिक्स को गलत कहती है। मैथ्स डिफरेंस निकालते वक्त क्या करती है कि फाइनल में से इनिशियल माइनस करना है, दैट्स ऑल। लेकिन अगर आप कहोगे हमने हम तो ना माना, हम तो बायोलॉजी लिया है, हम कहे मैथ मानी, तो ना मानो, मरो। तो आप फिर सब में यही रूल लगाओ, सब में रूल लगाइए कि पहले में से बाद वाला माइनस करना है, फिर सब में रूल लगाओ तभी सही आएगा।
तब भी आंसर वही आना है, ठीक है, लेकिन रूल एक ही लगाइए फिलहाल मैथमेटिक्स के हिसाब से। नोट, नोट करिए इसको, नोट कर लिया। अब Kirchhoff's law देखिए क्या होता है, ये अलग से कहीं नोट कर लीजिएगा, समझने के लिए आपकी केवल है, ठीक है। अरिहंत की बुक में ये कंसेप्ट ये सही दिया है, वो जैसा हमने बताया है। देखिए अब मैं Kirchhoff's law लगाने जा रहा हूँ। देखिए हमने कहा एक ये सेल है और ये रेजिस्टेंस है, ठीक है, और एक ये सेल है और ये, ये इंटरनल रेजिस्टेंस नहीं है, दूर बनाया हमने, ये रेजिस्टेंस है और एक और रेजिस्टेंस है, और ये इस प्रकार से जुड़े हैं। ये बहुत सिंपल सा कॉम्प्लेक्स सर्किट है। हमने आपको रेजिस्टेंस लगाया है और सेल लगाया है, इसमें कैपेसिटर भी लग सकता है, इसमें कॉइल भी लगेगी। जब आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम लेने जाओगे जेई वगैरह में तो वहाँ से ये वो भी लगेगा, रेजिस्टेंस के साथ साथ कैपेसिटर भी लगेगा। हम नहीं बताएंगे क्योंकि हमारे सिलेबस में नहीं है, उनके में है तो बताते तो बनाओ, अपना क्या मतलब है। इस सेल का ईएमएफ क्या है, E one, इसका ईएमएफ क्या है, ई टू, ये रेजिस्टेंस है आर वन, ये रेजिस्टेंस है are to, ये रेजिस्टेंस है, इनके नेमिंग दे दो A B C D E F. अब बताइए इसमें कौन कौन से पॉइंट जंक्शन है, पहले जंक्शन बताइए। ये बी और ई जंक्शन है, ठीक है। और, अ, दूसरा नाम क्या हमने बताया, जंक्शन बताया, और क्या बोला, ब्रांच। ब्रांच कौन सी है ब्रांच? एक ब्रांच यहाँ से लेकर के यहाँ तक है, हमने कहा था एक जंक्शन से दूसरे जंक्शन को एक ब्रांच कहते हैं। एक ब्रांच ये है और एक ब्रांच ये है, ठीक है। और किसी एक ब्रांच में करंट हमेशा सेम रहेगी, ठीक है। अब देखो इसने करंट फ्लो कराई, कितनी फ्लो कराई, I one. तो ये कहाँ से कहाँ तक I one रहेगी, यहाँ से लेकर के यहाँ तक करंट क्या रहेगी, I one रहेगी, ठीक है। ये करंट कौन सी फ्लो कराएगी, आई टू, तो यहाँ से आई टू रहेगी। मतलब ये इससे I one यहाँ आ गई, बोले हम तो इधर से जाएंगे, ये कहे हम, हम खुद ही इधर जा रहे हैं, हम नहीं जाने देंगे, हम तो जाएंगे, हैं तुम जाओ तो जाओ। ये यहाँ गुंडैती नहीं चलेगी। वो कहे कि देखो जंक्शन का रूल है, रूल से काम करो। तो नेचर में हमेशा रूल से काम करता, आदमी नहीं काम करता रूल से। हम तो जाएंगे इधर से, पता चला इधर से हम गाड़ी जा रहे हैं, उधर से उधर से इधर उल्टी गाड़ी में उधर खड़े हैं, आप गाड़ी नीचे उतारिए, हैं हम कैसे नीचे उतारे, हम कार लिए तुम बाइक लियो, हम नीचे उतार दो, नीचे खुदा पड़ा हुआ है। तो बोले चूंकि हम इंसान हैं, हम रूल को फॉलो नहीं करते हैं। तो हमारे प्रिंसिपल साहब ने कहा कोई बात नहीं, ना तुम उतारो ना ये उतारो, ये प्रिंसिपल के साथ हैं, स्कूल जाने कोई देरी नहीं इनको है, खड़े रहो तुम भी खड़े हम भी हैं, सब खड़े हो गए। तुम्हारे वो रंगोली के पास की घटना थी। फिर एक यंग नौजवान आया भाई उतर करके, हमसे ज़्यादा था, मतलब मैं भी नौजवान ही था, लेकिन मैं कुछ दस जवान था, मैं नौ से संख्या बढ़ गई है थोड़ा, दस ग्यारह बारह हो गई है, वो नौ है। वो उनके बुजुर्ग कहा है दादा ज़्यादा दिक्कत है गा तुमका। अच्छा वो मिलिट्री का रिटायर्ड आदमी था, नो इनको उतारना पड़ेगा। अरे कहा उठो नहीं तो उठा के तुम्हारा इसे बाइक ऐसे उठा के रख देवे। जब उसने कहा उठा के रख देवे तब वो हटा। तो कुल मिला करके वो नियम को फॉलो करे, ये इधर नहीं घुस सकती, अगर घुस गई तो, तो भी इधर ही करंट फ्लो होगी, ठीक है। अच्छा यहाँ पर दोनों आके मिली, I one और आई टू, दोनों सहेलियाँ इधर चली गई, I one plus I two, और ये यहाँ आएंगी, यहाँ फिर ब्रेक हो जाएंगी, ये इधर जाएगी, इधर जाएगी। डायग्राम समझ में आ गया? <clears throat> Diagram समझ में आ गया ना? अब मैं किरचॉफ का नियम लगाता हूँ, लूप पहले खोजता हूँ। एक लूप आपको दिख रहा है, ये बंद यहाँ से यहाँ तक दिख रहा है। हम्म,
ये तीनों इंटरनल रेजिस्टेंस है।
इंटरनल हमने कहाँ बताया, इंटरनल यहाँ बनाएंगे भी नहीं। एक तो ऐसे कॉम्प्लेक्स सर्किट, उसके अंदर इंटरनल, ठीक है, कि पता चला ऐसो फटा कपड़ा उसको नारा लटक रहा है, समझ में नहीं आ रहा है, तो इसमें इंटरनल नहीं दिखाएंगे। अगर इंटरनल कहीं दिखाएंगे भी तो यहाँ लिख देंगे हम नीचे, यहाँ नहीं बनाएंगे, कंफ्यूजन इसको मत बनाओ। सुनिए, ये लूप दिख रहा है ए बी ई एफ दिख रहा है, यहाँ किरचॉफ नियम लगाते हैं इन लूप, समझने की कोशिश करिएगा, ए बी ई एफ, और ये हमारे कैलकुलेशन की डायरेक्शन है, ये एरो जो दिखा रहा है। अब किसी एक पॉइंट पे मोटरसाइकिल खड़ी करो, लगाओ बाइक, इस वो किक, यहाँ खड़े हो जाएं, लगाओ किक, चलें आगे। अब चलते हैं, यहाँ से शुरू करता हूँ मैं। और आपने कहा यहाँ तो आपने ए लिखा, उससे कोई मतलब नहीं है, कहीं से शुरू हो जाओ, यहाँ से चलते हैं। करंट क्या मिली हमको, रेजिस्टेंस क्या मिला, पहले रेजिस्टेंस मिला, ठीक, इसमें करंट कितनी फ्लो हो रही है, तो इस रेजिस्टेंस में पोटेंशियल डिफरेंस कितना, I one R one, I one R one, plus या माइनस, प्लस, माइनस, अंदर है गुड़ गुड़ मास समझ में नहीं आता है, ठीक है। Have you got yes sir, क्या होगा, प्लस या माइनस, प्लस, पक्का। अच्छा अब मैं सब बताता हूँ, हम इधर जा रहे हैं ना, इधर देखिए, अभी अभी अब पकड़ में खुद आ जाएगा ना, हम इधर जा रहे हैं ना, मेरा कैलकुलेशन इधर हो रहा है ना, जरा शांत रहिए। ये रेजिस्टेंस है और ये करंट है I one, ये रेजिस्टेंस है आर वन, करंट इधर से इधर फ्लो हो रही है, तो हाई पोटेंशियल किधर रहा होगा, हाई इधर रहा होगा ना, इधर दस रहा होगा, इधर छः रहा होगा, तो डिफरेंस क्या होगा, छः माइनस दस, प्लस या माइनस, माइनस होगा। अभी हमने कहा करंट के साथ जाओगे तो माइनस हो जाओगे, हम्म? लेकिन बेचारे बहुत करंट के साथ जाते थे, आज करंट चिपका लिए, आओ मेरे यारम आओ, निपट गए यारम, तो ज़्यादा करंट के साथ नहीं चलता। करंट के साथ जाना है तो निबट गए हैं, तो यानी माइनस या प्लस? भाई अभी हमने डायग्राम जो बताया है ना उसको समझिएगा पहले। अब आप कहेंगे आपने तो प्लस बताया था, हमारी कैलकुलेशन की डायरेक्शन इधर थी ना, ये देखना पड़ेगा हमारी कैलकुलेशन की डायरेक्शन क्या है। भाई साहब एक मिनट, आगे बढ़े, कौन मिले? बैटरी मिली, ईएमएफ कितना है? ई वन, तो इसका पोटेंशियल डिफरेंस कितना है? ई वन, प्लस या माइनस? बोले अब तो प्लस। हमने कहा था बैटरी में प्लस टर्मिनल की तरफ जाओगे तो प्लस, तो प्लस तरफ जा रहे हो ना आप, तो यानी कि प्लस हो गया। आगे बढ़े और इसके अंदर चले गए, अंदर पहले कौन मिला हमको? ई टू, बैटरी मिली, इसका E M F E two, plus या minus? Minus, minus E two. आगे बढ़े, ये, ये साहब मिले, इसमें करंट कितनी फ्लो हो रही है? करंट कितनी, हमें साइन, साइन पूछे नहीं, करंट कितनी फ्लो हो रही है, रेजिस्टेंस कितना है आर टू, पोटेंशियल कितना हुआ आई टू, प्लस या माइनस? करंट के अपोजिट जा रहे हैं आप, तो प्लस। अब पहुंच गए उल्टा यहाँ, अब कुछ तो है नहीं रास्ते में, इक्वल टू जीरो हो गया है लूप वन में। समझ में आई बात नहीं आई? अच्छा अभी इसमें कुछ और लिखेंगे, अभी नहीं लिख रहे हैं। अब दूसरा लूप ले लो, ये ले लो B C D E, in loop कोई भी ले सकते हो, बी सी डी ई, हमारी ये कैलकुलेशन की डायरेक्शन है, लूप टू। अब देखो हम इधर से इधर चल रहे हैं, किसी एक पॉइंट पे आप खड़े हो जाइए, मैं यहाँ खड़े हो जाता हूँ। यहाँ चले, रेजिस्टेंस आर टू था, करंट आई टू थी, पोटेंशियल कितना होगा I two R two, plus या माइनस? करंट की डायरेक्शन में जा रहे हैं ना हम, हम भी उधर ही जा रहे हैं, तो minus I, minus I two R two. आगे चले, सेल मिली, E M F E two, plus या माइनस, क्योंकि प्लस की तरफ जा रहे हैं, प्लस ई टू। आगे चले, करंट कितनी है I one plus I two, current की डायरेक्शन में जा रहे हैं, प्लस या minus, minus I one plus I two into R three equal to zero. समझ में आई बात? ठीक है, तो ये आपके किरचॉफ्स के सेकेंड लॉ है, ठीक, नोट करिए इसको। इस इक्वेशन को देखिए जरा, इक्वेशन रूल नंबर वन देखिए जरा। रूल नंबर वन में हम ई एम एफ को एक तरफ लिखे दे रहे हैं, इधर देखिए, तो ये जाएगा E one minus E two is equal to I one R one minus I two R two. हमने ई एम एफ अलग कर दिया और जो रेजिस्टेंस वाला पोटेंशियल डिफरेंस अलग कर दिया। तो कभी-कभी एक रूल दूसरी तरीके से आता है, the algebraic sum of the E M F in the loop is equal to algebraic sum of the product of current and resistance. ये रूल भी हो सकता है, लेकिन इसमें एक कन्फ्यूजन बहुत होता है प्लस माइनस का, ठीक है, स्टूडेंट को प्लस माइनस का बहुत कन्फ्यूजन होता है, तो आप न्यूमेरिकल लगाते वक्त ये यूज़ नहीं करेंगे, न्यूमेरिकल के बाद ये यूज़ करेंगे, ठीक। आप नोट करिए, मतलब कहीं पर अगर ये रूल लिखा हो तो कंफ्यूज मत होइएगा, ये रूल भी सही है, और इसको जब इधर शिफ्ट करके ले आओगे इक्वल टू जीरो हो जाएगा अपने आप, तो अपने आप प्रूफ वाला हो जाएगा, ठीक है।